हलो फ्रेंच, वेलकम डूर चानल करंट अफेर अपडेटेड अधिस देवशी शवस्ती आपको पता होगा हम 10 अम पे एक MCQ सीरीज लाते हैं जो आपके एक्जाम परस्पेक्टिव से बहुत इपॉरेंट होती है जो सीरीज को देख रहे हैं मैं आपको सबसे पहले इंफोर्मेशन देना चाहूँगा इस लेक्टर को एंड तक जरूर देखेगा आपको समझ में आ जाएगा इस सीरीज का इंपोटेंच कितना है आपके कमिंग एक्जाम्स में और यह लेक्टर नमर 74 है अल्ड़ेडी मैं 73 लेक्टर करा चुका हूँ इंडिविजूल सब्जेक्स के आज मेरा सब्जेक जोगरफी है ऐसे इंडिविजूल सब्जेक्स के लिए अगर आप देखना चाहते हैं उन लेक्टर को उसकी लिंक मैंने प्लेलिस के लिंग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती है आप पूरे लेक्टर देखिए मैं आपको गारिंटी देता हूँ आपके एक्जाम्स में बहुत हल्फुल होंगे और आप इसको माननी रहे हैं तो इस लेक्टर को एंट तक ही देख लिए आपको समझ में आएगा कितना कुछ आपको लेक्टर के एंट तक आप शीख जाओगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह लेक्टर 10-15 मिट्स कही होता है ज्यादा बड़ा होता नहीं है तो आप इस लेक्टर को एंट तक जरूर देखें और जो चैनल को देख रहे हैं याद अखिए का लेक्टर को देख रहे हैं मैं आपको एक चीज़ जरूर बोलूँगा आप इन डिटर्न हमारे एप्लिकेशन को जरूर डाउनलोड कर ले देवशीष क्लासिस यह आपको हमारे इसकी बाई में लिंक जो है वो डिस्क्रिप् लाइक करिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला कोशन क्या है इंडियास सीड वॉल्ट क्या होता मैं आपको बतायता हूं याद एक ऐसी प्लेस बनाई गई है तो प्रोटेक्ट दा इंपॉर्टेंट जेनेटिक माटीरियल याद एक तरीके से जो आप आपकी सीड वगेरा जो आप रखते हो हो याद रखें सीड वगेरा है पूरी तरीके से आपका अर्थी डिस्ट्रॉय हो जाए कोई ऐसा डिजास्टर हो जाता है तो आप उन सीच के थूरू वापस लाइफ को जनरेट करना चाहते हो तो आपने एक प्रोटेक्ट करके रख प्रोटेक्ट करके सरकारने रखे हो हैं रिमेंबर कि कभी कोई हजार की सिचुईशन आती है तो हम वापस उसको जनरेट कर सके हैं तो कहां पर यह बना रखा है बहुत इंपॉर्टेंट है एक्जाम पस्पेक्टे से कोशन बहुत जादा इंपॉर्टेंट है याद अब आप मुझे बताइए ग्लोबल सीट वॉल्ट जो है यह तो इंडिया सीडवल्ट मैं बता इए वो कहां पर लोकेटेंट है यह आप मुझे कमेंट बॉक्स में में मैशिन करिए तो याद रखिएगा लदाक में लोकेट से कहां पर या द रखिएगा चांगला प्लेस म याद दखेगा, DRDU ने बनाया है, with the help of National Bureau of Plant Genetic Resources के साथ, DRDU ने इसको construct किया होता है, this is a very important question, okay, चली, second question मात है, question मात है, second, hidden hunger क्या होता है, यह word आपने शायद सुनाओगा, hidden hunger, ठीक है, चली देखते हैं, क्या होता है hidden hunger, पहला है, there is a deficiency of micronutrient, protein and vitamins, despite getting a calorie-rich diet, वालब calorie-rich diet है, बड़ आपको micronutrients और protein और vitamins दी मिलने हैं, इसकी deficiency आपके अंदर, उसे hidden hunger क्याते हैं, यह several hunger people get unaccounted in national sample survey, उसको hidden hunger क्या रहे है, the foitus in the malnutrition during pregnancy, okay, even those who are economically well of lack of nutrition, याद रखेगा, तो किसको hidden hunger क्या रहे हैं, फोर्थ है, even those who are economically well है, but of lack nutrition, तो किसको हम hidden hunger क्याते हैं, बहुत common term है, याद रखेगा, exam में बहुत दापुचा था, hidden hunger, याद रखेगा, hidden hunger यह होता है से correct answer, I hope आपको पता होगा, नहीं पता है, तो mark करिये, correct answer option number A है, याद रखेगा, जो आपके पास calorie rich diet, आपको दाल, चावल वगरा सा मिल रहे हैं, रोटी वगरा आप खारो, याद रखेगा, याद रखेगा, प्रोटीन, विटामिन, सब की कमी है, remember, ठीक है, इसको कहता है, hidden hunger, तो correct answer is option number A, मैंने यहाद पर mention भी कर दिया, याद रखेगा, इसको आप पढ़ लिएगा, PDF आपको हमारे टेलिग्राम के ग्रूप में available हो जाएगी, तो this is very important, hidden hunger क्या होता है, अगर आप इसका हम detail परना जाते हैं, हमाई course को join करीए, आप मैंने अल्रेडी सब पढ़ा रखा है, next question में third में आते हैं, बड़ा interesting question है, यहाँ मैंने आपसे कुछ waterfalls लिग दी हैं, आसाल हो सकता है, क्योंकि उनको पता है, सर, वहाँ पर गोवा है मनोंने चेन्ने एक्स्पेस मूवी देखी हो, अब आपके बच्चे option में A और D, कुंचिकल waterfall करनाटका में हैं, तो यह भी wrongly match है, ठीक है, और जो बहरा पानी waterfall है, या दखिये, वो located है, उडीसा में, तो मतलब यह भी गलत है, मतलब एक ही लोता सही है, that is option number 3, बाकी मेंने सारे long match किये, या देखी, जोग waterfall करनाटका में है, कुंचिकल भी करनाटका में है, और बहरा पानी waterfall जो है, वो उडीसा में है, तो सारे long थे बस दुच्छागर सही था, तो correct answer option में D है, ऐसे ही question frame किये जाते हैं आपके UPSC में, स्टेट PCS में directly पूछ लेंगा, यह waterfall कहां पर located है, तो जाद दखिएगा, बस difference क्या होता है, question की पूछने का standard, बाकी पढ़ना आपको एक level पर, UPSC level का आप पढ़ रहा हो, तो आप थोड़े questions को और detail में आपने आपने, आपने चार waterfall पढ़ लिए, स्टेट PCS में directly एक waterfall पूछ लेगा, डिफरेंस यह होता है, तो यहाँ पर correct answer, that is option number D, चले, next question में आते है, question number 4, यह सबसे easiest question, एक easy question मैंने सबसे दे दिया आपको, सबको बन जाना चाहिए, east से west आपको arrange करना याँ दखिएगा, east से west, यह hills को, महादेव, राजमेल हिल्स और अरावली, यह भी नहीं बन रहा है, प्लीज आप लोग कोर्स जोइन करें, क्योंकि आप लोग बहुती वीक हैं अभी तो आप, क्योंकि यह सबसे easy question मेरा मानना, राजमेल हिल्स कहां पर है, आपको पता होनी चाहिए, कहां पर है, सबसे east में राजमेल है, फिर महादेव है, फिर अरावली है, यह कोशन नहीं बना है, प्लीज आप मुझे कांटाक करें, क्योंकि अभी थोड़ी से अपन को पढ़ना पड़ेगा, टाइम आ गया, remember, correct answer, यह option number A है, और जो भूल गए थे, उनके लिए मैप आपके सामने ला दिया है, यह है आपका राजमेल हिल्स, आपको अगर आइडिया होगा इसके बारे में, यह आपका महादेव हिल्स, और यह आपकी अरावली रेंज है, तो east से west, I think मैंने अरेंज क को, options है, श्रीनगर, कारगिल, ले और श्योक, यह चार को आपको अरेंज करना है, east to west, difficult question, I know it is difficult question, कैसे arrange करेंगे, कारगिल सबसे east में रखेंगे, श्रीनगर को रखेंगे, श्योक को रखेंगे, या ले को रखेंगे, चारो option में सबसे west में, एक भी बता दें आप, कहां प है, या दखेंगा, कोई श्योक जो है, सबसे east मेरे में, मैं आपको मैप में दिखाता हूं, या दखेंगे, इसा correct answer option में C हो जाता है, क्यों मुझे पता है, श्योक सबसे east में, फिल ले है, फिर कारगिल, फिर शीनगर, automatically set हो रहा है, अब चलिए मैं आपको दिखायता हूं क 6, this is a tricky and difficult question, what I could say, क्यों कुछ important valleys लिखी हूई है, शायद आप ते नहीं सुनी होंगी valley क्या है, और उनकी बगल में match the following है, क्या एक करेक्टी मैच है कि जैसे मर्खा वेली, दुष्कोई वेली, सांगला वेली और युम्टांग वेली, अब शादे वेली नहीं सुनी हो, कि अब इसमें अगर ये पता हो कौन सा रॉंग है, तो शायद आप आप अंसर निकाल सकते हैं, रेमेंबर, तो मैं आपको बता रहता हूँ इसमें, दुष्कोई वेली जिसको पता है, मैंने पढ़ाय हुआ है, क्योंकि मनीपु नागलाइन में, अभी यहां पर फायर भी याद रखना है, इस तरहे कोशन फ्रेम किये जाते हैं, येस, मार्का वेली इजट लद्डाक, जिसको नहीं पता था, करेक्ट आंस ऑप्शन में डी है, वन और फोर, याद एक साथ चार पांच कोशन में ने करा दी है, देखा है, बहुत सी चीज़े करा दी है, आप चीज में बहुत सी चीज़े बताते हैं, याद रखेगा, इसलिए सीरीज को देखना बहुत इंपॉर्डन है, करेक्ट आंस इस ऑप्शन में डी, वन और फोर, डीटेल्स यहाँ पर मेंशन है, आप इसकी पीडिएफ आपको हमारी टेलिग्राम को पर मिल जाएगा, आप पढ़ पता हैं आपको कि इसको कैसे हम North से South अरेंज करें, जाँते कोशनि क्या है, नौट से South अरेंज करना है, तो मेरी कासी है डिफिकल्टी हो सकती है, ठीक है, तो लेकिन चल कोशिश करते हैं, मैं आपको दो हमारा है अनना मलाई इरम इस चारों में, याद अख़े है, बहुते सत्माला महराष्ट में है और गिनार हिल्ज गुजरात में है 1, 2, 3, 4 एकदम साहिए नौर्थ में सबसे गुजरात में है सत्माला महराष्ट में है जवादी हिल्ज आप देख लिजे कहाँ पर है that is Tamil Nadu में आप देख रहे होंगे पूछ रहा हूं मैं आपसे यह UPSC का लेवल है या दखेगा इस तरह कोशन easy or difficult को frame किया जाता है और आप चाहते है सर कैसे courses की preparation करें starting से पढ़ना चाहते हैं जीरो से proper guidance के साथ so 2022 का भी 2023 का भी दोनों का ही courses हमाई application में available है तुरन जाएं आपको download करें अभी और भी कोशन से जाना मत अभी एंड नहीं हुआ है या दखेगा आप जरूर हमाई contact नमर पर भी contact है सकते हैं अगर आपको कोई query हो तो चले आगे बढ़ते हैं अब हम आते हैं कुछ नागर जुन या दखेगा शी सलिम टाइगर रिजर्व नागर जुन टाइगर रिजर्व भी कहते हैं इसको यह कौन सी रिवर की बात कर रहे हैं यह कोशन आजकल UPSC बहुत ट्रेंड में है ऐसा कोशन फ्रेम कर रही है तो मेरे कहल से अगर आपको पता है महराष्ट, करनाठका, तिलंगाना, आंद्रपदेश कौन सी रिवर होगी ठीक है और आप यह देख लिए यह टाइगर रिजर्व है जिसको नहीं पता correct answer में आपको बता दिता हूँ बट इसको ज़रूर पढ़िए, correct answer है Krishna river महाबलेश्वा से Krishna river originate होती है महराष्ट में, comment box से हाँ मुझे Krishna river की तीन tributaries comment box से mention करिया तो correct answer that is option number C, जो मैं बोलता हूँ उसको जरूर आप comment box से mention कर दिया करिया तो correct answer, that is option number C चलिए, question number 9 current affairs का question है, बट geography से link कर दिया है अभी recently eruption हुआ है इस वॉल्फ वॉल्चन हो, क्या नाम है इसका वॉल्फ वॉल्चन हो, जो भी recently erupt हुआ है, या दखेगा और मैं बता दू, यह अभी news में भी है, क्योंकि यह अभी erupt हुआ है, और यह highest peak है उस particular island का, remember आपको बताना है कौन से island में यह recently eruption हुआ है, हवाईयन, Galapagos, Marine Island या कैरोलीन island, अब यह difficult हो जाता है, मेरा मानना है कि नहीं पढ़ा होगा सर, यह आपके ऐसा वॉल्फ वॉल्चन हो पूछ रहे हैं, तो यही चीज़ तो आपको अपने notes में अड़ करना है, यही तो इस series का importance है कि हम कुछ ऐसे question दरूर देखें, बहुत famous है इनके बारे में history भी, remember, अब रिसेंटली अरप्शन हो है, इसको Mount Wilton भी कहते हैं, Mount Wilton भी इसका नाम है, remember, चलिए, आज का last question, question number 10, प्रधानवंधी नहींद मोधी पर, इससे मैं 2-3 चीज़े बताने वाला हूँ, उन्होंने अभी रिसेंटली एक डेट को डिकलेर किया, वीर बाल दिवस, okay, by PM मोधी, okay, वीर बाल दिवस, okay, 26 December, 25 December, 28 December, 31 December, कब celebrate किया जाएगा, important question है, क्योंकि रिसेंटली क्या दखेगा, अभी रिसेंटली एक जहनती आई थी, 9th Jan को, वो जहनती 355th याद रखेगा, anniversary celebrate की गई, okay, और उन्होंने वीर बाल दिवस, inaugurate करने की बात की डेट क्या है, बिल्कु सही कहा है, 26 December, सही है, बट वीर बाल दिवस क्यों celebrate किया जाएगा, 26 December को, या आप मुझे comment box में बताएंगे, बट मैं आपको ये जरूर बता देता हूँ, कि गुरू गोबिन सिंग याद रखे, उनकी जहनती थी, 355th याद रखेगा, 355th मैं लिख रखा है, 355th birth anniversary थी, इसी में गुरू गोबिन सिंग जी की birth anniversary ने बोला, वीर बाल दिवस celebrate के जाएगा, remember, और आपको मुझे बताना है, वीर बाल दिवस, क्यों 26 December को celebrate करने की बात कर रहे है, प्राइम मिनसर, क्यों वीर बाल दिवस, किसके नाम पर celebrate करने की बात हो रही है, या आप मुझे comment box में बताएंगे, तो देखे, यहाँ पर हमारे lectures तो, यह lecture तो complete हो गया है, बट मैं आपको एक चीज़ बताना जरूर चाहूँगा, देखे, मेरा NCRT की classes चल रही है, मेरी, वो बहुत ही important है, मेरा मानना है, मैं personally आपको recommend करूँगा, अगर आपने NCRT classes नहीं देखी है, तो बहुत difficulty हो सकती आपको, कि NCRT पढ़ रखी है, कुछ लोगों ने समने पढ़ रखी है, बट अगर आप lectures देखोगे, और फिर class को उसको देखोगे, बहुत को देखोगे, बहुत difference मिलेगा, मैंने आपको पुरे point frame में lectures को कराया हुआ है, तो आप इसको एक बाद जरूर application विजिट करें, जैसे अभी मैंने class 9th होगे, class 8th होगे, इसे बहुत से NCRT's already cover की है, तो एक बाद description box ने जाकर, आपको जरूर विजिट करें, आपके लिए बहुत helpful होगा, अब जिसने इस वीडियो को एंट तक यहां तक देख लिया है, तो अब बताइए आपको questions कैसे लगे, आपने questions देखे, बहुत को सीखने को मिला होगा, अब आप 3-4 पॉइंट भी सीखने को मिल गया है, हर दिन 3-4 पॉइंट सीखोगे यार, 74 लेक्षर पे आ चुके हैं, तो आप देख सकते हैं कितने पॉइंट सीख चुके हैं, कितना आपको एक्जाम में help होने वाला आपके coming exams में, अब अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like जरूर कर दो, और first time चाल में आपको चैनल को subscribe कर लो, जिसमें आपको further हमारे lectures के बारे में information बिलती रहे, जो questions पूछेंगे, उनको comment box में जरूर कमेंट करिए, कोई suggestion देना चाहते हूँ, वो भी आप comment box में comment कर सकते हैं, आपके comment box read out करते हैं, thank you.